20 अप्रैल को Surya Grahan, छह राशियां होंगी करोड़पति, छह राशियां होंगी कंगाल। साल 2023 का प्रथम सूर्यग्रहण लगने जा रहा है, जो वैशाख महीने की अमावस्या को रहेगा। इस ग्रहण के दौरान बहुत सारी घटनाएं होंगी, तो वहीं सूर्य, बुध और राहु की युति भी बनी रहेगी। ये काफ़ी भयंकर सूर्यग्रहण रहने वाला है, क्योंकि ये काफ़ी लंबा सूर्यग्रहण रहने वाला है। आपको बताना चाहेंगे कि 20 अप्रैल को पड़ने वाला सूर्यग्रहण सभी राशियों पर अलग-अलग प्रभाव डालने वाला है, परंतु सभी राशियों में से छह राशियां ऐसी हैं जो करोड़पति बनने वाली हैं और छह राशियों को बहुत सावधानी बरतने की जरूरत है। दोस्तों, इस ग्रहण के प्रभाव से देश में काफी ज्यादा प्रभाव पड़ेगा। कई प्रकार के प्राकृतिक आपदाएं हो सकती हैं, जैसे तूफान, भूकंप जैसी प्राकृतिक आपदाएं हो सकती हैं। दोस्तों, 20 अप्रैल को पड़ने वाला सूर्यग्रहण, इसका सही समय, सूतक काल, इसके अलावा कौन-कौन सी भाग्यशाली राशियां रहेंगी, किस का, किस प्रकार से प्रभाव इन राशियों पर पड़ेगा, किस राशि पर अच्छा और किस राशि पर बुरा प्रभाव पड़ेगा, ये भी हम आपको बताएंगे। साथ ही भारत में कहां-कहां दिखाई देगा और किस-किस देशों में दिखाई देगा, ग्रहण का सूतक काल का समय क्या होगा और ग्रहण काल का समय और ग्रहण काल में बरती जाने वाली उन महत्वपूर्ण सावधानियों के बारे में आपको बताएंगे। इसके साथ ही उन सभी शुभ कार्यों के बारे में भी बताएंगे जो आपको ग्रहण काल के दौरान करने चाहिए। अगर ऐसा आप करते हैं तो शुभ परिणाम आपको मिलेगा। आप अपने जीवन में चली आ रही सभी प्रकार की समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, 20 अप्रैल 2023 साल का पहला सूर्यग्रहण लगने जा रहा है, जो वैशाख मास की अमावस्या तिथि को लगेगा, मेष राशि और अश्विनी नक्षत्र में लगेगा। दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखिएगा, आपसे विनम्र निवेदन है। उससे पहले वीडियो को लाइक कर दें और अगर हो सके तो वीडियो को शेयर भी अवश्य कर दें। दोस्तों, इस ग्रहण का प्रभाव छह राशियों के लिए बहुत ही शुभ रहेगा, छह राशियों के लिए अच्छा नहीं रहेगा। छह राशि बन जाएंगी करोड़पति, छह राशि बन जाएंगी कंगाल। दोस्तों, ये ग्रहण ऑस्ट्रेलिया, सिंगापुर, चीन, जापान, वियतनाम, एशिया के कुछ हिस्सों में, यूरोप के कुछ हिस्सों में, साथ ही साथ ये अमेरिका के कुछ हिस्सों में, दक्षिणी अफ्रीका के कुछ हिस्सों में और साथ ही प्रशांत महासागर, अंटार्कटिका में, हिंद महासागर के कुछ हिस्सों में दिखाई देगा। सूतक काल 19 अप्रैल को शाम सात बजकर चार मिनट से प्रारंभ हो जाएगा और 20 अप्रैल को साढ़े बारह बजे समाप्त हो जाएगा। दोस्तों, इस सूर्यग्रहण की जो समय अवधि होगी भारतीय समय के अनुसार 20 अप्रैल को सुबह सात बजकर चार मिनट से यह सूर्यग्रहण प्रारंभ हो जाएगा और दोपहर बारह बजकर उनतीस मिनट पर समाप्त हो जाएगा। यानी इस सूर्यग्रहण की कुल अवधि होगी पांच घंटे चौबीस मिनट की। दोस्तों, सूतक काल समाप्त हो जाएगा साढ़े बारह बजे बीस अप्रैल को। और दोस्तों, बता दें कि सूतक काल के दरमियान और ग्रहण काल के दरमियान कोई भी वृद्ध और बच्चे रोगी को छोड़कर किसी को भोजन नहीं करना चाहिए। खान पीन के पदार्थों में तुलसी दल रख देनी चाहिए। सूतक काल, ग्रहण काल के दरमियान किसी प्रकार के जो गर्भवती महिलाएं हैं, चाकू, सुई, सब्जी, फल आदि काटना वर्जित है। सोना, भोजन बनाना, खाना पीना वर्जित है। लिक्विड का इस्तेमाल कर सकती हैं, सावधानी विशेष बरतें। इसका प्रभाव सभी राशियों पर देखने को मिलेगा। दोस्तों, ग्रहण काल के समय जरूरतमंद व्यक्तियों को दान करना, ग्रहण काल के बाद दान करना बहुत ही शुभ माना जाता है। सूतक काल के दरमियान और ग्रहण काल के दरमियान कोई भी मंदिर के कपाट वगैरह न छुएं, पूजा पाठ ना करें, धर्म कर्म के कारण आप यानी कि ना करें, बल्कि आप मंत्रों का जाप करें ताकि आपके जीवन में शुभ परिणाम मिले। महामृत्युंजय मंत्र का जाप करें, गायत्री मंत्र का जाप करें, जय श्री कृष्ण, ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करें और ग्रहण काल के दरमियान तुलसी का सेवन कर सकते हैं। दोस्तों, साल 2023 का ये जो पहला सूर्यग्रहण लगने जा रहा है, ये आपके जीवन पर काफी इफेक्ट डालेगा। कई राशियों पर शुभ परिणाम तो कई राशियों पर अशुभ परिणाम देखने को मिलेगा। ये आपके धन से जुड़े हुए कोई भी समस्याओं से छुटकारा भी दिला सकता है, परंतु सूर्यग्रहण का हमारे देश के साथ साथ कई देशों पर अलग अलग प्रभाव भी देखने को मिलेगा, कई प्रकार की मुसीबतें भी ला सकता है। तो चलिए अब हम जान लेते हैं एक एक करके इन सभी राशियों का हाल। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं कि कौन सी वो भाग्यशाली राशियां हैं जो करोड़पति बनने वाली हैं। उसके बाद जानेंगे कि वो कौन सी राशियां हैं जो कंगाल बनने वाली हैं, जिनको विशेष सावधानी बरतनी है। तो दोस्तों बता दें कि ये सबसे पहली खुशनसीब और भाग्यशाली राशि है मिथुन राशि। मिथुन राशि आपको बता दें कि आपके लिए ये सूर्यग्रहण काफी शुभ रहेगा, आपके लिए यह समय अनुकूल रहेगा, मान सम्मान में वृद्धि के संकेत मिलेंगे। आर्थिक दृष्टिकोण से यह सूर्यग्रहण आपके लिए बहुत फायदेमंद साबित होगा। इस दौरान समाज में मान सम्मान और आर्थिक में वृद्धि होगी, धन प्राप्ति की ओर मार्ग खुलेंगे, धन प्राप्ति के अवसर आपको मालामाल बना देंगे, करोड़पति बना देंगे। आप लोगों को मान सम्मान में वृद्धि होगी, कई प्रकार के लाभ होंगे, परिवारजनों का सहयोग और प्यार और साथ मिलेगा, जीवन साथी का सहयोग मिलेगा। अगले जो भाग्यशाली राशि है जो करोड़पति बनने वाली है वो यहाँ पर सिंह राशि। सिंह राशि को बता दें कि पति पत्नी के प्रेम में विश्वास बढ़ेगा, आत्मविश्वास बढ़ेगा, मान सम्मान में वृद्धि होगी और इस समय आपको कोई भी शुभ समाचार मिलेंगे। समाज में मान सम्मान प्रतिष्ठा प्राप्त होगी, कार्यों में प्रसिद्धि प्राप्त होगी। साथ ही इसमें कोई बड़ा काम कर सकते हैं, बड़े कार्यों में आपको लाभ हो सकता है, दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की प्राप्त हो सकती है। इस दरमियान नए अवसर आपको प्राप्त होंगे। साथ ही जॉब के लिए किए गए प्रयास आपको सफलता मिलेगी और सामाजिक स्थिति काफी मजबूत रहेगी। आपके प्रति विश्वास बढ़ेगा, लोगों के प्रति मान सम्मान की वृद्धि होगी। अब अगली जो तीसरी राशि जो करोड़पति बनने वाली है वो है कन्या राशि। बता दें कि इसमें आपके द्वारा निवेश किए हुए लाभ दिलाएंगे। सोच समझकर हालांकि निवेश करें, सफलता मिलेगी, धन दौलत में वृद्धि होगी, कई प्रकार के शुभ कार्य होंगे और आपकी जो मेहनत और कोशिशें हैं रंग ला सकेगी। कार्यक्षेत्र में आपको नई जिम्मेदारियां मिल सकती है।
ये Surya Grahan आपके लिए काफी शुभ रहेगा और मित्रों से मेल मिलाप मेल मिलाप होगा, रिश्तेदारों से भी मेल मिलाप होगा और जो अनबन थी वो खत्म होगी। बैंक से लोन मिल सकता है। अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखने की कोशिश करिए। धन के नए स्रोत नजर आएंगे और जमीन जायदाद के मामलों में फैसला आपके पक्ष में आएगा। आर्थिक स्थिति काफी मजबूत रहेगी। राजनीतिक क्षेत्र से जुड़े लोगों को लाभ होगा। चौथी राशि जो करोड़पति बनने वाली है वो है यहाँ पर मकर राशि। मकर राशि के को बता दें कि यह Surya Grahan आपके लिए काफी शुभ रहेगा। राजनीतिक क्षेत्र से जुड़े लोगों को बहुत ही लाभ होगा। हालांकि इसमें आपके खर्चों पर थोड़ी सी कमी देखने को मिलेगी। पैसे की जरूरत पड़ने पर अचानक धन का लाभ हो सकता है। आपकी आर्थिक स्थिति पहले से बेहतर होगी। प्रेम संबंधों में मधुरता देखने को मिलेगी। कार्यस्थल पर यानी कि जो वाद विवाद चल रहा था आपके लिए यह Surya Grahan के बाद शुभ साबित होगा और वित्तीय मामलों में काफी सुधार देखने को मिलेगा। इसमें आपको अपने यानी कमर वगैरह के ऊपर थोड़ी सी समस्या हो सकती है, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। हालांकि ये ग्रहण आपके लिए शुभ परिणाम देगा। अब जो पांचवी राशि है जो इस Surya Grahan पर करोड़पति बनने वाली है वो है यहाँ पर मीन राशि। मीन राशि के जातकों, साल का पहला Surya Grahan आपके लिए बहुत ही लाभकारी रहेगा। बता दें कि आपके जीवन में अचानक से बड़े बदलाव देखने को मिलेंगे। स्वभाव में बदलाव के संकेत मिलेंगे। आपका व्यवहार शांत और सौम्य बना रहेगा। आप सभी के साथ प्रेम से व्यवहार करेंगे। सफलता मिलने के बाद भी आप गर्व नहीं करेंगे और सभी को सम्मान देंगे। आपके अंदर पूजा पाठ करने की क्षमता बढ़ेगी। आध्यात्मिक बदलाव भी देखने को मिलेंगे। आपका मन ईश्वर के प्रति सानिध्य में लगा रहेगा। बड़े बुजुर्गों को मान सम्मान मिलेगा। धार्मिक कार्यों में आप लाभ लेंगे और जुड़े रहेंगे। प्रशंसा करें की जाएगी और ये समय आपके लिए काफी अच्छा रहेगा। नौकरी में तलाश कर रहे हैं तो नौकरी की तलाश खत्म होगी, नौकरी मिलेगी, एक बेहतर नौकरी मिलेगी। आपके कार्यों की सराहना की जाएगी। बता दें कि इसमें आपका भाग्य बहुत मजबूत रहेगा। इसमें आपको दिन दुगुनी रात चौगुनी तरक्की प्राप्त होगी। अगली जो भाग्यशाली यानी कि जो छठवीं राशि है दोस्तों वो है यहाँ पर तुला राशि। तुला राशि को बता दें कि अब आपकी किस्मत दिन दुगुनी रात चौगुनी तरक्की प्राप्त करेगी। कार्य क्षेत्र में लाभ होगा। अब आपको करोड़पति बनने के कई सुनहरे मौके मिलेंगे। नई जिम्मेदारियां मिल सकती है। इसमें अपने क्रोध पर थोड़ा सा आप यानी कि नियंत्रण बनाए रखें। किसी भी नए कार्य की शुरुआत कर सकते हैं। यह समय आपके लिए काफी अच्छा रहेगा। यात्रा पर जाने के योग बन रहे हैं। विदेश की यात्रा होगी। पुरानी प्रॉपर्टी वगैरह को बेच सकते हैं। बेरोजगार जातकों को रोजगार मिलेगा। सरकारी क्षेत्र से लाभ होगा। इसमें आप पुराने कामकाज को पूरा करते नजर आएंगे। हर कार्य में साथ मिलेगा, लाभ मिलेगा। चलिए अब बात कर लेते हैं उन छह राशियों का जो इस Surya Grahan में कंगाल बनने वाली हैं। दोस्तों सबसे पहले यानी कि मेष राशि में ये Surya Grahan लगेगा तो मेष राशि के जातकों आपको बहुत सावधानी बरतने की जरूरत है। दोस्तों आपको किसी को उधार कर्जा, किसी से विवाद नहीं करना है, लड़ाई झगड़े से दूरी बनाए रखना है, किसी भी नए कार्य की शुरुआत ना करें और किसी से अनबन भी हो सकती है। यात्रा ना करें, चोरी होने का खोने का डर बना रहेगा, चोट चपेट लग सकती है, स्वास्थ्य में थोड़ी सी दिक्कतें होंगी।
अब जो अगली है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि को आपको भी बहुत सावधानी बरतनी है। आपको भी इस दरमियान किसी से लड़ाई झगड़ा नहीं करना है, किसी नए कार्य की शुरुआत न करें। साथ ही सोच समझकर निर्णय लें, फैसला लेते समय अपने बड़े बुजुर्गों से जरूर सलाह लें। अब जो तीसरी राशि है दोस्तों, बता दें कर्क राशि। कर्क राशि को आपको भी इसमें बहुत सावधानी बरतनी है सूर्यग्रहण के दरमियान, क्योंकि आपके लिए भी ये अशुभ रहेगा। व्यापार में घाटा, नौकरी में थोड़ी सी दिक्कतें आ सकती है। चौथी जो राशि आती है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि को आपको बहुत ही संभल संभल के फूंक फूंक कर कदम रखने होंगे, वरना नुकसान और घाटा देखने को मिलेगा और इसमें किसी से विवाद हो सकते हैं, प्रेम संबंध में अलगाव देखने को मिलेगा। अब जो पांचवी जो राशि है दोस्तों वो है कुंभ राशि। थोड़ा सा संभल के चलें, थोड़ा सा आपको यानी कि देख परख कर चलें, किसी से विवाद ना करें, लड़ाई झगड़ा ना करें, वरना दिक्कतें और परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। और यहाँ पर धनु राशि को आपको भी बहुत सावधानी बरतनी है, उधार कर्जा ना दें और ना ही लें, ऋण कर्जों से परेशान है, थोड़ी सी परेशानी आएगी। तो दोस्तों छह राशियां ऐसी हैं जो इस सूर्य ग्रहण पर करोड़पति बनने वाली हैं और छह राशियों को सावधानी बरतने की जरूरत है। तो दोस्तों कमेंट सेक्शन में जरूर लिख दीजिएगा कि आपकी राशि कौन है। और साथ ही दोस्तों इस ग्रहण के दरमियान कई राजयोग और धनयोग का निर्माण होगा। सूर्य, बुध और साथ ही साथ राहु की युति के कारण, राजयोग के कारण कुछ विशेष राशियों को बहुत लाभ होगा। तो दोस्तों कमेंट में जरूर लिख दीजिएगा और साथ ही साथ जय सूर्यदेव भी लिख दीजिएगा। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। जय सूर्यदेव।